हाय, मेरा नाम Abhishek Tyagi, welcome to my channel talented Tyagi. आइए आज जानते हैं Uttar Pradesh की सबसे badi Nahar के बारे में, यह कैसे काम करती है, इसका इतिहास। चलिए शुरू करते हैं। यह है Uttar Pradesh की सबसे badi Nahar अपर गंगा कैनाल। यह लगभग 500 किलोमीटर लंबा सफर तय करती है, जो हरिद्वार से शुरू होकर अलीगढ़ तक का सफर है। आइए पहले जानते हैं इसका इतिहास। अठारह से 1838 के विनाशकारी अकाल के बाद एक सिंचाई प्रणाली आवश्यक महसूस की गई, जिस अकाल में लगभग 8 लाख लोगों की मृत्यु हुई और लगभग 10 लाख राहत कार्यों पर खर्च किए गए, जिसके कारण ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को भारी राजस्व नुकसान हुआ। नहर खुदाई को चाहने वालों में से एक कर्नल बॉबी कॉटले, जिन्हें भरोसा था कि 500 किलोमीटर लंबी नहर संभव है। छः महीने मुआवजा करने के बाद ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को खुदाई के लिए मनाने में कामयाब हुए। 1842 में नहर खुदाई शुरू हुई, जो कि अठारह सौ चौवन तक चली। नहर खुदाई के लिए अनेकों ब्रिटिश गुलाम देशों से कैदी लाए गए। प्रत्येक 100 कैदियों पर एक खाने का तंबू था। नहर खुदाई से निकली मिट्टी को ढोने के लिए ट्रेनों की पटरियां बिछाई गई थी। इस 500 किलोमीटर लंबी नहर को खोदने के लिए पूरे 12 साल का लंबा समय लगा। सन अठारह सौ चौवन में लॉर्ड डलहौजी द्वारा औपचारिक रूप से नहर को खोला खोला गया। 1855 में कुछ सहायक नहरों द्वारा, रजवाहे द्वारा इस नहर से सिंचाई शुरू की गई। इस नहर द्वारा शुरुआत में लगभग 5000 गांवों में सिंचाई की व्यवस्था की गई। इस नहर पर नाव के लिए अलग से नेविगेशन चैनल स्थापित किए गए थे। यह नहर लगभग 9000 किलोमीटर उपजाऊ कृषि भूमि की सिंचाई करती है। नहर पर कुछ पनबिजली संयंत्र भी बनाए गए थे, जो कि 33 मेगावाट बिजली पैदा करने में सक्षम है। मुख्य पनबिजली संयंत्र निर्गाजनी में स्थित है। नहर के पानी के फ्लो को स्टेबलाइज करने के लिए इसमें जगह-जगह छोटे-छोटे झरनों का निर्माण किया गया है और उन छोटे-छोटे झरनों से गिरते पानी का यूज़ कई जगह आटा पीसने वाली चक्की को चलाने के लिए किया जाता है। इस नहर का Uttar Pradesh और उत्तराखंड के किसानों पर बहुत बड़ा एहसान है। नहर को मैनेजमेंट Uttar Pradesh सरकार द्वारा किया जाता है। इस नहर का स्टार्टिंग पॉइंट भीमगोडा बैराज हरिद्वार में स्थित है। नहर पर एक सोलह अन्य के नाम से चर्चित पुल रुड़की में स्थित है। यह चर्चा में इसलिए है क्योंकि इस नहर पुल के नीचे से नदी और पुल के ऊपर से नहर फ्लो करती है। अठारह सौ चौवन से लेके अभी तक अंग्रेजों द्वारा निर्मित पुल यूज में आ रहे हैं। धन्यवाद। Please subscribe. Thank you.